तो ये वाला एरिया की बात कर रहा हूं मैं, तो ये वाला जो एरिया है ये मेरा था y equal to tan inverse x, तो x equal to tan y है, cos square theta d theta. ध्यान से देखना पूरे इंटीग्रेशन को, मजा आएगा। आधी का मतलब पूरी मैं इसको कह रहा हूं, है ना, साइकिल तो ऐसे ही पूरी होती है ना। देखोगे तो ये वाली लेंथ कितनी है, टू ए, ना sorry not two A, four A, this length is four A and this length is four A को ए से मल्टीप्लाई कर दिया फोर ए स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे नोटिस करने वाली बात क्या है, तो यहाँ पे ये वाला जो रिजल्ट है ये अपने को याद रखना है कि जी area enclosed by, area enclosed by the parabola, अगर ये मेरे को 16 मिल गई तो मैं बोल दूंगा फोकस से पास कर रही है। एरिया को हम क्वेश्चंस के थ्रू ही सीखते हैं, तो समझ में आ गया होगा आपको। डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में, डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस में हम जब एरिया निकालते हैं तभी एरिया की अंडरस्टैंडिंग हमारी बढ़ती है, ठीक है। तो एक अच्छे सवाल के साथ, एक बड़े खूबसूरत से क्वेश्चन के साथ शुरू करते हैं आज। क्वेश्चन क्या है, find the area, find the area enclosed by, by the graphs y equal to tan inverse x, y equal to cot inverse x, है ना, and y axis, y equal to tan inverse x, y equal to cot inverse x and y axis। इन्होंने जो एरिया एनक्लोज किया है वो बताइए। अटेम्प्ट करो जरा सवाल को, चलो हम भी कर लेते हैं भाई। सबसे पहला स्टेप है एरिया को समझना कि यार एरिया बनेगा कौन से वाला, डायग्राम बनाना। यार स्टैंडर्ड कर्व जो है ना आपके, ट्रिग्नोमेट्री के छह ग्राफ, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के छह graph, x square x cube का ग्राफ, एक्स की पावर वन बाई टू, एक्स की पावर वन बाई थ्री का ग्राफ, सिंपल पॉलिनोमियल के ग्राफ, एक्सपोनेंशियल लॉग के ग्राफ, अगर ये आते हैं, सिंपल पैराबोलास के graph, hyperbola simple simple, circle simple simple, इनके ग्राफ अगर अपने को आते हैं तो पूरा एरिया कर सकते हो आप। सिंपल कर्व जो है हमने अभी जर्नी में जो हमारी रही है मैथ्स की उसमें पढ़े हैं, वो अगर आपको पता है तो आप पूरा चैप्टर जो है उसको अच्छा कर सकते हो। तो यहाँ पे tan इनवर्स एक्स एक ग्राफ है, तो tan इनवर्स एक्स का अगर ग्राफ बनाओगे तो आपको पता ही है कि माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में बनता है, है ना।
ये माइनस पाई बाई टू वाली लाइन है, ये पाई बाई टू वाली लाइन है, तो ऐसे माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू कुछ ऐसा ग्राफ आता है। ये यहाँ ओरिजिन से पास करता हुआ ऐसा कुछ कर्व आता है, ठीक है, ऐसा ही होता है ना। ये जो लाइन थी ये y equal to minus pi by two वाली लाइन है, और ये जो लाइन है ये y equal to pi by two वाली लाइन है। ओके जी। कोट इनवर्स का जो ग्राफ होता है वो वो कुछ ऐसे करके ऐसे आता है यहाँ पे, वो जीरो से पाई, वो जीरो से पाई के बीच में इसकी रेंज होती है। तो ये जो ग्राफ होगा ये देखो, ये जीरो से पाई है ना, ऐसे करके आएगा, ऐसे करके पाई बाई टू वाली लाइन को ऐसे काटते हुए ऐसा कुछ ग्राफ आएगा, ठीक है, है ना। ये लाइन कौन सी है मेरी, ये है पाई वाले लाइन, ठीक है। और वाई एक्सिस आपकी ये है ही, तो तीनों जो कर्व हैं इन्होंने जो एरिया बनाया है आप इजीली महसूस कर सकते हो, वो एरिया ये वाला है। और ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे ये एरिया इस वाई एक्सिस पे प्रोजेक्ट हुआ हो मानो, ठीक है भाई। आपके पास दो चॉइसेस हैं, एक तो आप इसको एक्स एक्सिस के अलोंग इंटीग्रेट कर दो, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला, वो भी बिल्कुल ठीक है, है ना। दूसरी चॉइस क्या है, आप वाई एक्सिस के ऊपर प्रोजेक्टेड एरिया निकाल लो, वो बात भी बिल्कुल ठीक है, जैसे आपका मन करे निकालने का, ठीक है। तो इसमें जो है दोनों ही एक्सप्रेशन लिख देता हूं। सबसे पहले तो आपको ये इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना होगा। ये इंटरसेक्शन पॉइंट कितना है, ये इजीली निकाला जा सकता है, x equal to one, x equal to one पे tan इनवर्स x भी और कोट इनवर्स x भी पाई बाय फोर होते हैं। तो x equal to one पे ये जो बिंदु है ये भी निकल के आ गया, ये कितना हो गया y is equal to pi by four. तो सीधी बात है जो एरिया है मेरा रिक्वायर्ड एरिया जो है ये हो जाएगा जीरो से लेकर के वन, जीरो से लेकर के वन, ऊपर वाला कर्व माइनस नीचे वाला कर्व। तो पीले वाला कर्व कौन है, कोट इनवर्स एक्स, ये मेरा है कोट इनवर्स एक्स, है ना। ये सफेद वाला जो कर्व है ये मेरा है tan इनवर्स एक्स। तो ऊपर वाला curve cot inverse x minus tan inverse x, इसको अगर जीरो से वन आप इंटीग्रेट करोगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है जी। एक तरीका सोचने का ये हो सकता है, दूसरा तरीका सोचने का एक और भी हो सकता है कि जो एरिया है, ध्यान से सुनना, अगर मैं इस कर्व को देखो, ये सफेद वाला जो tan इनवर्स एक्स है, अगर मैं इस कर्व को x के हिसाब से देखूं तो tan इनवर्स एक्स है ये, मगर y के हिसाब से देखूं तो tan x की तरह बिहेव करना चाहिए ना इसको, tan x की तरह बिहेव करना चाहिए इसको। देखो है ना, tan x अपना जीरो से चालू होता है, है ना, पाई बाय फोर पे जाता है, फिर पाई बाय टू पे ऐसे करके जाता है। तो आप इसको यूं भी कर सकते हो कि भाई जीरो से पाई बाय फोर, ध्यान से देखना, जीरो से pi by four tan x और फिर इसमें जोड़ दो पाई बाय फोर से पाई बाय टू आगे, पाई बाय फोर से पाई बाय टू आगे कितना हो गया? कोटेक्स। ऐसा भी कर सकते हो आप। अरे समझ में आ रही है बात आपको, है ना भाई? ये मैंने क्या कहा था कि ये एफ एक्स है, एफ एक्स, आप एफ एक्स को ठीक लिखा क्या मैंने ये? आप एफ एक्स को इंटीग्रेट करोगे ए से बी और इधर देखोगे तो ये इनवर्स की तरह काम करेगा। हम्म है जी, एक मिनट मैं सोचता हूं कि ठीक लिखा है क्या एक्सप्रेशन, ये एक्सप्रेशन ठीक लिखा है क्या? मैं क्या सोचता हूं, सब लोग सोचते हैं हम लोग। ये है मेरा y equal to F x, तो y equal to F x को अगर हम जीरो से लेकर के a तक इंटीग्रेट करेंगे, इसको अगर हम जीरो से लेकर के a तक इंटीग्रेट करेंगे तो ये वाला एरिया निकलेगा, ठीक है, ठीक है ना। तो अगर हम f इनवर्स y को, अगर हम f इनवर्स y को यहां से यहां तक इंटीग्रेट करेंगे तो ये वाला एरिया निकलेगा। तो ये वाला जो एरिया है ये बिल्कुल f इनवर्स y को जीरो से लेकर के एफ ए तक इंटीग्रेट करके निकल जाएगा, है ना, ये वाला एरिया, ठीक है। तो ये वाला एरिया की बात कर रहा हूं मैं, तो ये वाला जो एरिया है ये मेरा था y equal to tan inverse x, तो x equal to tan y है, तो tan y dy करके अगर मैं जीरो से पाई बाय फोर करूंगा तो बिल्कुल निकलेगा, बिल्कुल ठीक बात है, ये तो लॉजिकल बात है। अरे समझ में आ रही है? प्रॉपर्टी पढ़ाई भी तो थी कल, गॉट it. तो जी बात एकदम साफ है, ठीक है। तो दोनों में से जो भी आपको ठीक लगे आंसर निकालो। ये वाला इंटीग्रेशन निकाल लेते हैं अपन। टेन एक्स के इंटीग्रेशन का फॉर्मूला बता दो यार मेरे को। टेन एक्स के इंटीग्रेशन का फॉर्मूला क्या होता है? लॉग मोड सीकेंट एक्स। अच्छा जीरो से पाई बाय फोर में तो मोड की कोई टेंशन ही नहीं है, तो ये लो, ये हो गया, प्लस कोट एक्स के इंटीग्रेशन का क्या होता है? L N sine x.
पाई बाय फोर से पाई बाय टू लिमिट हो गई, ठीक है। तो आइए लिमिट पुट कर देते हैं। पाई बाय फोर पुट करोगे यहाँ पे तो कितना हो गया रूट टू, तो L N root two, L N root two minus zero put करोगे तो वन, एल एन वन जीरो हो गया, plus pi by two put करेंगे तो वन हो गया, zero minus pi by four put करोगे तो वन बाय रूट टू, तो L N one by root two, तो ये हो जाएगा plus L N root two, L N root two plus L N root two, two L N root two, और टू एल एन रूट टू जो है वो कितना आ गया एल एन टू, इस टू को यहाँ ले गए तो रूट टू का होल स्क्वायर हो गया, तो ये आ जाएगा अपना एल एन टू। आपका क्या आंसर आया? एल एन टू ही आंसर आया, लेकिन आपने तो ऐसे इंटीग्रेट किया था इसको, तो इसका मतलब बराबर आ रहा है, तो इसका मतलब आपको जो कॉन्सेप्ट सिखाया वो ठीक है, ठीक है। तो यहाँ से भी जब आप आंसर निकालोगे तो भी एल एन टू आएगा। तो इस सवाल के माध्यम से हमने एरिया तो निकाला ही है और दो अलग कॉन्सेप्ट्स का इस्तेमाल करना भी सीख लिया है। आई होप आपको बात समझ में आ रही होगी, ठीक है, गॉट इट। चलो फिर बहुत ही शानदार, एक और क्वेश्चन कर लें सॉल्व, एक और क्वेश्चन कर लेते हैं सॉल्व। क्वेश्चन है कि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन दे रहा हूं, find the, find the area enclosed by the curve. बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बाय द कर्व x की power two by three plus y की power two by three is equal to A की पावर टू बाई थ्री, है ना। X की power two by three plus y की power two by three equal to A की पावर टू बाई थ्री। बहुत ही प्यारा प्रॉब्लम है। अब यहाँ पे एक ही कर्व है ये, तो आप सोच रहे होंगे कि अगर एक ही कर्व है तो एक ही कर्व कैसे एरिया इनक्लोज करेगा, तो शायद ये कर्व सर्कल की तरह कोई चक्कर बना रहा होगा। भाई एक ही कर्व में एरिया इनक्लोज कैसे आएगा? ये खुद ही एक बाउंड कर रहा होगा किसी एरिया को, सर्कल जैसे बाउंड करता है उसी प्रकार की फीलिंग के साथ। सोचिए, अटेम्प्ट करने का प्रयास कीजिए, इस कर्व का चित्र बनाइए। अगर किसी ने इसका डायग्राम सही बना दिया तो फिर मुझे पता चल जाएगा कि वो कितनी मेहनत से पढ़ाई कर रहे हैं। सच में आप जो लगन और मेहनत से प्रिपरेशन कर रहे हो वो इसके डायग्राम में झलक जाएगी।
चलो बनाते हैं डायग्राम, करते हैं सॉल्व, ठीक है। डायग्राम बनाते हैं, ध्यान से देखो जरा बात को। ये हमारे कोऑर्डिनेट एक्सिस हो गए भाई, देख लो इनको। अब मैं आपसे ये कह रहा हूं कि ये जो कर्व है, इस कर्व को एक बार ध्यान से देखो। X की power two by three plus y की power two by three equal to a की पावर टू बाई थ्री, इसको ध्यान से देखो आप। और इससे मिलता जुलता जो सर्कल है, इस सर्कल को ध्यान से देखो। अब सर्कल कुछ ऐसा होता, ठीक है। अब यहां पे थोड़ा पावर्स में मैंने बदलाव कर रखा है, ठीक है। एक बात तो तय है कि ये y equal to zero पे x कितना है, एक बारी a और एक बारी, इससे बाहर जा नहीं सकता क्योंकि y की वैल्यू a से बड़ी करोगे तो यार x क्या लोगे फिर। यही बातें मैं यहां पे भी पुट डाउन कर रहा हूं। मैं कह रहा हूं y इक्वल टू जीरो पे बताओ x कितना है, y इक्वल टू जीरो पे x कितना है, a और माइनस a ही आ रहा है। अरे सहमत हो क्या भाई? इस वाले केस में y इक्वल टू जीरो पुट कर दिया आपने, तो x की वैल्यू a पुट कर लो या माइनस a पुट कर लो, दोनों आ रही है। तो ये वाला ग्राफ भी इन्हीं दो बिंदुओं के बीच में कैद है। Y की वैल्यू a से बड़ी करोगे तो बड़ी चीज में और क्या जोड़ोगे भाई, छोटी लाने के लिए ला नहीं सकते आप। इसी प्रकार से x की वैल्यू जीरो पे y मेरा a और x की वैल्यू जीरो पे y मेरा माइनस ए, ठीक है। सर्कल का ग्राफ ऐसा होके जाता है, ये वाला ग्राफ ऐसा होके नहीं जाएगा। ये वाला ग्राफ मान लो किसी दूसरी तरीके से होके जाएगा, ये यूं जाएगा यूं जाएगा, उसका आपको ना भी पता चले तो भी कोई बात नहीं है, ये प्रॉब्लम तो तब भी सॉल्व हो जाएगा। लेकिन इसका ग्राफ ऐसे जाता है, है ना, इसका ग्राफ जो है ऐसा ग्राफ बनता है, ऐसा कर्व होता है, ये ऐसा कर्व, ये है कर्व। समझ में आ रही बात आपको? और इसका एरिया पूछा गया है। सर कैसे पता चला इसका ग्राफ ऐसे बनता है? एक तो इसका जब dy by D x निकालोगे ना, dy by D x zero पे, तो 90 डिग्री की टेंजेंट मिलेगी यहां पे आपको, नॉट डिफाइंड मिलेगा, तो पता चल गया यहां पे टेंजेंट ऐसी आ रही, तो ऐसे आइडिया लग गया वहां से। समझ रहे हो? इसका dy by D x इस बिंदु पे निकालोगे तो जीरो मिलेगा, तो ये पता चल जाता है कि हाँ ये ऐसा ग्राफ होगा। अरे समझ में आ रही है क्या, है ना? ये, ये हो गया ग्राफ ऐसा, ठीक, तो ग्राफ अपने को क्लियर हो गया। ये तो मैंने ऐसे ही बना दिया था, जानते हैं अपने इस कर्व को इसलिए, ठीक है। अब एरिया इनक्लोज्ड पूछा है तो ये पूछना चाह रहा है इस कंप्लीट एरिया को। मैं ये बोल रहा हूं कि इस एरिया का फोर टाइम्स कर दो, आंसर आ जाएगा सर। ठीक कह रहा हूं क्या भाई? ये वाला जो एरिया है इस एरिया को फोर टाइम्स कर दो, क्यों टेंशन ले रहे हो आप, आंसर आ जाएगा। अब इस एरिया को फोर टाइम्स करेंगे जरा। पहले ये जो कर्व है इसमें y की पावर टू बाई थ्री को देखोगे तो ये a की power two by three minus x की पावर टू बाई थ्री ऐसा नजर आएगा। और यहां अगर हम y की पावर टू को देखेंगे दोनों तरफ क्यूब करने पे, दोनों तरफ क्यूब करने पे, ध्यान से देखो मैं कुछ बात नहीं बोल रहा हूं, दोनों तरफ क्यूब करोगे ना आप तो ऐसा कुछ नजर आ जाएगा आपको यहाँ पे, ठीक है। और y देखोगे, when y square equal to alpha, तो y will be plus minus root alpha, तो y आएगा एक तो प्लस और एक माइनस, प्लस और माइनस, इसका रूट बोले तो पावर वन बाई टू, ठीक है। तो यहां हम बोलेंगे कि ये जो, ये जो ऊपर वाला, ये जो ऊपर वाली ब्रांच है ना इस कर्व की, जो एक्स एक्सिस से ऊपर वाली ब्रांच है, एक्स एक्सिस से ऊपर वाली ब्रांच की जो इक्वेशन रही होगी, इस लाल वाली ब्रांच की जो इक्वेशन रही होगी, वो इक्वेशन रही होगी y equal to positive a की power two by three minus x की पावर टू बाई थ्री और इसकी पावर थ्री बाई टू। और जो ये नीचे वाली ब्रांच है इसकी जो इक्वेशन रही होगी, इस वाली ब्रांच की जो इक्वेशन रही होगी वो रही होगी y equal to minus a की power two by three minus x की पावर टू बाई थ्री और इसकी पावर थ्री बाई टू। ये बात तो एकदम क्लियर हो गई, क्लियर हो गई। तो अब ऊपर वाली ब्रांच की इक्वेशन पता है आपको, ये पता है कि इंटीग्रेट कहां से कहां करना है, एरिया की पूरी फील आपको आ गई है, तो अब तो आंसर आ ही जाना चाहिए। तो जो मेरा रिक्वायर्ड एरिया है, रिक्वायर्ड एरिया है, this will be four times of, four times of this area. एक कोने का एरिया को फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो पूरा एरिया आ जाएगा। तो फोर टाइम्स जीरो से लेकर के ए, आप बताओ जरा ठीक है क्या, जीरो से लेकर के ए और ए की power two by three minus x की पावर टू बाई थ्री और इसकी power three by two d x, इस इंटीग्रेशन को सोल्व करेंगे तो आपका काम बन जाएगा, ठीक है। अब सवाल ये उठता है यहाँ पे, थोड़ी सी अच्छी बात क्या होगी, इंटीग्रेशन भी अच्छा बन गया है। अब इस इंटीग्रेशन को कैसे सोल्व किया जाए, कोई टिप्पणी दे सकता है इस बात के ऊपर? इस इंटीग्रेशन को कैसे सॉल्व किया जाए? है जी, कैसे सॉल्व किया जाए बताओ, बताओ, क्या कुछ समझ आ रहा है? सब्स्टिट्यूशन का सहारा लेना पड़ेगा मुझे ऐसा लग रहा है। तो क्या सब्स्टिट्यूशन होना चाहिए? X की वैल्यू मैं आपको एक प्रपोज कर रहा हूं, बताना ठीक है क्या? मैं सोच रहा था कि यार x की वैल्यू डालें आप a cos cube theta, आप सहमत हो तो डाल देंगे, नहीं तो नहीं डालेंगे। मैं सोच रहा था x को डालें a cos cube theta, ये एक अच्छा सब्स्टिट्यूशन भी यहां देखने को मिल रहा है अपने को, है जी। X को a cos cube theta डाल दें, आप कहोगे तो ये डालेंगे, देख लेना, आपके बाहर नहीं जा सकता मैं। तो फोर लिमिट्स कितनी हो जाएगी जब x zero है तो थीटा कितना है? X zero तो थीटा पाई बाय टू। जब x a है तो थीटा कितना है? जीरो। क्लियर हो रही है बात? और जब आप x को डालोगे a cos cube theta तो a की power two by three common आ जाएगा, a की पावर टू बाई थ्री और फिर पावर थ्री बाई टू तो बाहर निकल के a हो जाएगा, a into one minus cos cube तीन से कैंसिल होके कोस स्क्वायर थीटा बन जाएगा। अरे ये तो बढ़िया हो गया, one minus cos square theta और इसकी पावर थ्री बाई टू ऐसा बन जाएगा, इनटू जो dx है, dx को अपन देख लेते हैं कितना हो जाएगा यहाँ पे dx, dx हो रहा है a into three cos square theta into cos theta का डिफरेंशिएशन माइनस साइन थीटा। तो यहां से आप देख सकते हैं आ गया इंटू डी थीटा, यहाँ पे आ गया three a into cos square theta into minus sine theta into d theta. एक और लाइन यहाँ पे लिख रहा हूं, ये नेगेटिव साइन को इस लिमिट के साथ जब अपन एडजस्ट करेंगे तो जीरो से लेकर के पाई बाय टू हो जाएंगे लिमिट, ठीक है। और यहाँ पे देखो थ्री ए और ए थ्री ए स्क्वायर हो गया, इसको यहाँ पे थ्री ए स्क्वायर को यहाँ पे लिख देते हैं इनटू, देखो one minus cos square sine square हो जाएगा, साइन स्क्वायर का टू टू कैंसिल हो गया, साइन क्यूब है, साइन क्यूब इंटू साइन हो गया साइन की पावर फोर, साइन की power four theta into sine की पावर फोर थीटा इंटू कितना हो गया cos square theta d theta. ध्यान से देखना पूरे इंटीग्रेशन को, मजा आएगा, है ना। इस, इसको बोल देते हैं एरिया ए, है ना, इसका नाम एरिया ए रख देते हैं। तो A will be equal to twelve A square, देखना जरा सहमत हो तो आप बात से, A will be equal to twelve A square zero से पाई बाय टू साइन की power four theta into cos square theta d theta. ठीक लिखी है बात मैंने? मैं किंग अप्लाई कर रहा हूं, अप्लाई किंग, किंग जानते हो ना आप लोग, भूल तो नहीं गए आप लोग? अप्लाई किंग, अगर आप किंग अप्लाई करोगे तो यहाँ पे देखिए कैसा नज़ारा बनेगा। तो ये थीटा की जब pi by two minus theta हो जाएगा तो ये कोस की पावर फोर थीटा, ये sine square theta d theta, और ये मेरी पहली बात, ये मेरी दूसरी इक्वेशन। अगर आप इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को ऐड करने की बात करोगे तो ए और ए कितना हो गया, two a equal to twelve a square, zero से पाई बाय टू, ठीक है। तो क्या कॉमन आ जाएगा, sine square cos square common आ जाएगा, sine square theta into cos square theta, बचेगा क्या, sine square theta plus cos square theta बन जाएगा। तो ये चीज तो हो गई वन, अच्छी बात हो गई ये तो। अब ये जो ट्वेल्व है ना, ट्वेल्व, ये मेरे को उतना ज्यादा अच्छा नहीं लग रहा है यहाँ पे। इस ट्वेल्व को मैं क्या कर रहा हूँ, इस ट्वेल्व को मैं थ्री इंटू फोर ऐसे लिख रहा हूँ। थ्री इंटू फोर लिखने से मेरे को बेनिफिट यहाँ पे हो जाएगा कि थ्री ए स्क्वायर जीरो से पाई बाय टू, ये कितना हो गया, साइन टू थीटा का स्क्वायर हो गया, ये साइन टू थीटा का स्क्वायर हो गया ये। और साइन टू थीटा का जो स्क्वायर होता है उसको आप लिख सकते हो one minus cos four theta divide by divide by two, ऐसा लिख सकते हो। थ्री ए स्क्वायर यहाँ पे था ही, इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाय टू। देख लेना भाई अगर मैं कुछ गड़बड़ कर दूं तो, ठीक लिखा है ना, ठीक लिखा है एकदम, ठीक है। तो ये है टू ए की वैल्यू, ये टू ए की वैल्यू आपके सामने है। अगर आप ए की वैल्यू निकालना चाहते हो तो ए की वैल्यू हो जाएगी, इस टू को और नीचे लाओगे तो by four, three by four a square, ये हो जाएगी three by four a square into ये जो क्वांटिटी है इसका इंटीग्रेशन करोगे तो वन का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, थीटा माइनस कोस का इंटीग्रेशन कितना होता है, साइन होता है, साइन, कोस का इंटीग्रेशन साइन होता है। मगर एक बात ध्यान रखें, ये जो फोर है इस फोर से भी आपको डिवाइड करना पड़ेगा, लिमिट अपनी है जीरो से pi by two. Definite integration की मस्त बात क्या होती है, लिमिट जो है वो बदल जाती है, तो सब्स्टिट्यूशन जो कर रखा है उसको बाद में वापस करने की जरूरत नहीं होती अपने को, ठीक है। पाई बाय टू अगर यहाँ पे डाला जाए तो pi by two minus pi by two into four कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा ये तो, है ना। पाई बाय टू इंटू फोर मतलब टू पाई हो जाएगा, साइन टू पाई जीरो हो जाएगा। तो three a square by four pi by two जैसे ही इसमें अपन डाल रहे हैं ये क्वांटिटी जीरो हो जाएगी, यहाँ सिर्फ पाई बाय टू बचेगा, माइनस जीरो जब डालोगे तो जीरो जीरो जीरो, तो आंसर आ जाएगा three pi a square upon एट। कितना खूबसूरत सा आंसर आया है। एक ऑप्शन मिलेगा उसको टिक कर देना अगर ऑब्जेक्टिव में आता है तो, ठीक है। तो यहाँ पे अपन ने देख लिया है कि भाई हमारा ये जो सुंदर सा कर्व था, इसने जो एरिया एनक्लोज किया है वो बड़ा इजीली निकाला जा सकता है। और ये इंटीग्रेशन जो है इसको नोट करने वाली बात है कि सब्स्टिट्यूशन का कितना प्यारा इस्तेमाल करते हुए, फिर थोड़ा किंग लगा करके कैलकुलेशन को सिंप्लीफाई करते हुए हमने इस इंटीग्रेशन को सॉल्व कर लिया। करेक्ट। चलो डायग्राम बनाते हैं, सॉल्व करते हैं, ठीक है। एल एन एक्स का ग्राफ यार सब लोग ही जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो बहुत ही दुर्भाग्य की बात है, है ना। एल एन एक्स का जो ग्राफ होता है, एल एन एक्स का ग्राफ कुछ ऐसा होता है, ठीक है। यहाँ एल एन मोड एक्स है, तो मोड एक्स आने से ग्राफ क्या होता है, जो राइट में है वो लेफ्ट में कॉपी हो जाता है, ठीक है ना। मतलब जो पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे है वही नेगेटिव एक्स एक्सिस पे बन जाता है, क्योंकि अब इसकी डोमेन बढ़ गई है। एक्स पहले टू होना संभव था तो अब माइनस टू होना संभव भी है, ठीक है। अब ये area y equal to zero मतलब x axis, y equal to zero ये वाली लाइन है, y equal to zero बोले तो x axis, इसके साथ जो एरिया इनक्लोज हुआ है उस एरिया की बात करनी है, तो अपन बात कर रहे हैं ये वाला एरिया प्लस ये वाले एरिया की। ये कॉन्सेप्ट आपको ऑलरेडी बता चुका हूं मैं कि यहां से आपको खुला नजर आ रहा है, मगर ये, ये आगे जाकर के बिल्कुल इसके साथ चिपकने का प्रयास करेगा कर्व, और ये फाइनाइट एरिया आ जाता है इस प्रकार का एरिया भी, ठीक है। तो ये डेफिनेट इंटीग्रेशन जब शुरुआत में पढ़ाया था, शुरू किया था मैंने, तो बताई थी बातें। और यहां से एक बात और इजीली कंक्लूड की जा सकती है कि ये जो एरिया है बेसिकली इस एरिया का डबल कर देंगे तो टोटल एरिया आ जाएगा, है ना। इस एरिया का डबल कर देंगे तो टोटल एरिया आ जाएगा। और ये भी जो एरिया है ये भी बड़ा सिंपल वाला एरिया है, जो e की पावर x function होता है, e की पावर x function, e की पावर x function जो यहाँ पे एरिया एनक्लोज करता है, ये एरिया और ये एरिया सेम है, क्योंकि e की पावर x और ln x inverse एक दूसरे के हैं। ये जो x axis पे प्रोजेक्ट करेगा और ये जो y axis पे प्रोजेक्ट करेगा, ये दोनों बराबर होंगे। इस पे भी हम डिटेल में डिस्कशन कर चुके हैं एक बार, ठीक है ना। तो, तो सीधी बात है, जो रिक्वायर्ड एरिया है जो रिक्वायर्ड एरिया है आप उसको ऐसे भी निकाल सकते हो कि भाई माइनस इन्फिनिटी से लेकर के जीरो तक, माइनस इन्फिनिटी से लेकर के जीरो तक ई की पावर x को आप इंटीग्रेट कर दो, है ना, और इसका कर दो डबल, आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये आ जाएगा टू ई की पावर x integration हो गया माइनस इन्फिनिटी से जीरो, है ना, तो टू ई की पावर जीरो माइनस ई की पावर माइनस इन्फिनिटी, ई की पावर माइनस इन्फिनिटी जीरो होता है, ई की पावर जीरो वन होता है, तो टू हो गया हमारा आंसर। ठीक, आप ऐसे नहीं इसको लिखना चाहते, ये e की पावर x का इंटीग्रेशन करना इजी था इसलिए मैंने ये स्टेप्स लिख लिए। आप यूँ डायरेक्टली इसको यहीं से देखना चाहते हो, करना चाहते हो तो टू टाइम्स जीरो से लेकर के ये क्या है वन, तो ये है हमारा x is zero, तो x zero से x one तक इंटीग्रेट कर दो किसको, एल एन एक्स को, और इंटीग्रेट करोगे तो नेगेटिव आंसर देगा, तो एक नेगेटिव आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है, ये आपको यहाँ पे लगाना पड़ेगा कि यार माइनस टू टाइम्स इंटीग्रेशन जीरो से one L N x D x, तो इसका भी जो आंसर देखोगे तो टू मिलेगा आपको, ठीक है ना। आप यूँ इंटीग्रेट कर लो, यूँ कर लो, बातें बराबर हैं, ठीक है, चॉइस आपकी है, करेक्ट है। अच्छा, मैं ये वाला एरिया याद रखता हूँ भाई, ये जो e की पावर x ने जो एरिया यहाँ पे लिखा है याद रखता हूँ, ताकि छोटे मोटे जो क्वेश्चंस हैं उनमें डायरेक्टली ही इस्तेमाल कर लें और आंसर जो है जल्दी फाइंड आउट कर लें अपन, ठीक है। तो आप लोगों को भी मैं सलाह दूँगा कि कुछ एरियाज आप याद कर लें, है ना। रिमेंबर, रिमेंबर, पहली चीज तो ये वाला एरिया y इक्वल टू ई की पावर x, है ना, y इक्वल टू ई की पावर x ने ये जो एरिया यहाँ बनाया है, ये जो एरिया है ये वन है, ये जो एरिया है ये वन है, है ना। और ये बात यहाँ भी जो है आप यूँ भी याद इसको कर लें, अच्छा रहेगा कि ये मेरा था एल एन एक्स, है ना, तो ये वाला जो एरिया है आपका, this area, this area is basically one. दूसरा मैंने आपको साइन एक्स की जो साइकिल है, साइन एक्स की जो साइकिल है इसका एरिया ये है हमारा साइन एक्स, तो साइन एक्स की जो ये आधी साइकिल है, ये जो एरिया है मेरा, आधी का मतलब पूरी मैं इसको कह रहा हूँ, है ना, साइकिल तो ऐसे ही पूरी होती है ना, तो हाँ, तो ये जो एरिया है यहाँ पे, ये एरिया भी कितना आता है मेरा, one plus one two, two, ये एरिया आता है टू, ठीक है। तो ये एरिया याद रखें, ये वाला एरिया भी याद कर लो तो बढ़िया रहेगा आपकी सेहत के लिए, ठीक, क्लियर है। चलो डायग्राम बना देता हूं मैं भी, करते हैं प्रॉब्लम। एक्स एक्सिस है भाई, वाई एक्सिस है, साइन एक्स का ग्राफ बनाता हूं, ऐसा कुछ करके ग्राफ बनता है, है ना, ऐसा करके ग्राफ बनता है। कोस एक्स का ग्राफ बनाएंगे तो कोस एक्स का ग्राफ कुछ ऐसा बनता है, है ना, यहां से कुछ निकलेगा और ऐसा कुछ करते हुए ग्राफ जाएगा आगे, ऐसा कुछ होगा भाई, ठीक है। तो यूं करते हुए फिर ये ग्राफ जो है ये यूं यूं करके फिर आगे ये ग्राफ मूव करेंगे, ठीक है, है ना, पीछे कुछ इस तरीके से ग्राफ रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम ये चीज ऑब्जर्व कर सकते हैं कि ये आपस में कई सारे एरियाज इनक्लोज करेंगे, कई सारे रीजन्स होंगे, है ना, जो एनक्लोज्ड एरिया वाले रीजन होंगे। जैसे ये एक रीजन है, आगे वाला दूसरा रीजन होगा, फिर एक रीजन होगा। तो एनक्लोज्ड एरिया के ये कई सारे रीजन्स आएंगे। अपने को एक रीजन का एरिया निकालना है। क्यों एक का पूछा? क्योंकि सबके बराबर हैं। सिमेट्री से ये बात बोली जा सकती है कि सबके एरियाज जो हैं वो बराबर हैं। तो पहली बार तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में बराबर होते हैं दोनों, तो इंटरसेक्शन पॉइंट इनका अपन इजीली ऑब्जर्वेशन से ही निकाल सकते हैं कि यार साइन और कोस इतने सिंपल फंक्शन है, इनको मतलब कौन नहीं जानता कि ये पाई बाय फोर पे बराबर है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन कोस दोनों पॉजिटिव होते हैं, थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों नेगेटिव होते हैं। थर्ड क्वाड्रेंट में जाकर के, थर्ड क्वाड्रेंट में जाकर के pi plus pi by four, five pi by four के ऊपर ये फिर बराबर हो गए। तो ये पाई बाय फोर और फाइव पाई बाय फोर पे बराबर हुए। और मैंने आपको बताया कि ऊपर वाला फंक्शन माइनस नीचे वाला फंक्शन कर दो आप, तो यहाँ पे ऊपर वाला जो फंक्शन है ये है साइन, ये मेरा साइन एक्स का ग्राफ बनाया मैंने यहाँ पे, और यहाँ पे जो बना है ये बना है कोस एक्स का ग्राफ। तो एरिया जो है रिक्वायर्ड एरिया This is basically pi by four से लेकर के फाइव पाई बाय फोर, ऊपर है साइन एक्स, नीचे है कोस एक्स। यहां से जो आंसर आएगा वो मेरा फाइनल आंसर होगा। साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है minus cos x, cos x का होता है साइन एक्स, ठीक है। और लिमिट जो है इंटीग्रेशन की पाई बाय फोर से फाइव पाई बाय फोर वो मैंने रख दी, ठीक है। तो जब हम फाइव पाई बाय फोर यहां रख रहे होंगे तो ये आएगा आपका minus one by root two, जो इसको कर देगा plus one by root two. Five pi by four यहां रख रहे होंगे तो माइनस माइनस ये हो जाएगा plus one by root two, ठीक है। माइनस माइनस लोअर लिमिट यहां रख लेते हैं, तो लोअर लिमिट जब रखोगे तो minus one by root two minus one by root two, ऐसा सीन हो गया, ठीक है जी। तो ये हो जाएगा टू टाइम्स रूट टू और plus two times root two, तो ये हो गया four times one by root two, four times one by root two, actually two times one by root two है ये, ठीक है। तो ये आ जाएगा two root two, two root two के आगे स्क्वायर यूनिट्स और लिख दोगे तो और अच्छा लगेगा, two root two square units, ठीक है। Very simple to think, very simple to solve. Clear हो गया, डन। डायग्राम बनाना है, इंटरसेक्टिंग पॉइंट निकालने हैं, एरिया के करस्पॉन्डिंग डेफिनेट इंटीग्रेशन लिखना है और सॉल्व कर देना है। ये स्टेप्स हैं जो एकदम क्लियर हैं, ठीक, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लें। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, डायग्राम बनाओ, थॉट लगाओ, सोचो, सॉल्व करो, सॉल्व हो जाना चाहिए या ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाना चाहिए। आंसर आते ही मुझे बताओ क्या आंसर आ रहा है आपका, सोचिए। चलो अटेम्प्ट करते हैं जरा इसको। X equal to minus two y square देख लो जरा, x equal to minus two y square, x equal to minus two y square जो है कैसा ग्राफ बनेगा, ऐसा ग्राफ बनेगा।
ऐसा अगर सहमत हो इस बात से, y square equal to four x ऐसा बनता है, यहाँ पे a नेगेटिव है, ठीक है ना, ऐसा ग्राफ बनेगा x equal to minus two y square. Y में क्वाड्रेटिक होती है तो हॉरिजॉन्टल पैराबोला बनता है, और y square का कोफिशिएंट नेगेटिव हो जाए तो इधर बनता है, पॉजिटिव हो जाए तो इधर बनता है। ये भी y में क्वाड्रेटिक है, ये भी ऐसा ही बनेगा। एक बात तो ऑब्जर्व कर सकते हैं कि x की वैल्यू क्या रखें कि आपका y zero हो जाए, x की वैल्यू वन रखने पे y zero हो जाएगा। तो इसका मतलब ये ग्राफ जो है वन कोमा जीरो से पास कर रहा है, है ना, वन कोमा जीरो से पास कर रहा है। और इसका भी जो y square का कोएफिशिएंट नेगेटिव है तो इस तरफ मुंह है इस पैराबोला का भी। तो ये जो पैराबोला है ये पैराबोला कुछ यूं है। सहमत हैं इस बात से आप लोग? ठीक है। तो इसने कहा कि area bounded by these two parabola, बताइए, तो area bounded by these two parabola will be this area, this area. और सिमेट्री से हम बोल सकते हैं ये जो एरिया है, ये जो एरिया है, ये एरिया इस वाले एरिया का डबल रहा होगा। ये जो एरिया है, यहां वाला जो एरिया है, अगर मैं इस वाले एरिया का, ये एक्स एक्सिस से ऊपर वाला जो एरिया है, ये वाला एरिया, अगर मैं इस वाले एरिया का डबल कर देता हूं, इस वाले एरिया का डबल कर देता हूं, तो ये एरिया मुझको मिल जाएगा, मिल जाएगा ना। तो इस एरिया का डबल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, देखो मेरे को यहां पे दो स्टेप की प्रॉब्लम हो गई। ये एरिया अलग से निकालना पड़ेगा, ये छुटंकी एरिया, और इस एरिया को अलग से डील करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, इस इंटरसेक्शन पॉइंट की जरूरत तो मेरे को पड़ेगी ही। इंटरेस्टिंग बात क्या है, ये वाला इंटरसेक्शन पॉइंट और ये वाला इंटरसेक्शन पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट सेम ही आने वाला है ना, तो मेरे को इसके एक्स कोऑर्डिनेट की जरूरत पड़ने वाली है। तो एक्स कोऑर्डिनेट की जरूरत पड़ने वाली, तो इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना तो बड़ा इजी है। देखो यहाँ, यहाँ से आप देखोगे ना तो वाई स्क्वायर की वैल्यू मुझको मिल गई x अपॉन माइनस टू, और यहाँ से वाई स्क्वायर की वैल्यू अगर आप निकालोगे तो मुझ-, मुझको मिल गई x minus one upon minus three. तो यहाँ पे ये जो वाई स्क्वायर है ना, ये, आ, एक है x अपॉन माइनस टू और एक है आपका x minus one upon minus three. इनको जब सोल्व किया तो अपने को x कोऑर्डिनेट मिल जाएगा minus three x equal to minus two x plus two, minus two x plus two इधर लाओगे तो minus x equal to two, x is equal to minus two. तो यहाँ पे हम इंटरसेक्शन पॉइंट क्लियरली देख सकते हैं कि x equal to minus two इसका इंटरसेक्ट, इंटरसेक्शन पॉइंट है, ठीक है। यहाँ पे अगर ये वाला हिस्सा ग्राफ का आप देखोगे, इस वाले हिस्से की इक्वेशन लिखना चाहो तो इस हिस्से की इक्वेशन क्या होगी, देखो वाई स्क्वायर है आपका one minus x by three, तो y की जो वैल्यू होगी वो होगी under root one minus x upon under root three, ऐसा कुछ होगा क्या नहीं होगा, ठीक है। और नीचे वाला जो हिस्सा है, ये जो नीचे वाला जो हिस्सा है, इसकी इक्वेशन होगी minus under root one minus x upon root three, ठीक है। बिल्कुल सिमिलर तरीके से ये जो ऊपर वाला, ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा जो पैराबोला का है, इसकी इक्वेशन क्या होगी, ये y square equal to minus x by two है, तो इसकी इक्वेशन होगी आपकी माइनस एक्स बाई टू का अंडर रूट, है ना, y, ठीक है। और ये वाला जो y होगा ये होगा minus of minus x by two का रूट। सहमत है इस बात से, क्लियर है? तो रिक्वायर्ड एरिया, इतने सारे काम के बाद अगर मैं आपसे रिक्वायर्ड एरिया की एक्सप्रेशन पूछूं तो आप बोलेंगे, रिक्वायर्ड एरिया की एक्सप्रेशन अगर मैं पूछूं तो आप बोलेंगे कि माइनस टू से जीरो तक, माइनस टू से जीरो तक, माइनस टू से जीरो तक ऊपर लाल वाला फंक्शन रहा है ना, लाल वाला, under root one minus x upon root three, this minus सफेद वाला फंक्शन, ठीक है, सफेद वाला फंक्शन माइनस टू से जीरो तक, और जीरो से लेकर के जीरो से लेकर के वन तक लाल वाला जो फंक्शन है, ये वाला जो फंक्शन है, इस फंक्शन को अगर हम कर दें इंटीग्रेट तो आंसर आ जाएगा, ठीक। ये हमारा रिक्वायर्ड एरिया की एक्सप्रेशन होगी। अगर आप सहमत हैं तो मैं आगे कर देता हूँ सॉल्व, ठीक है। अब थोड़ा ध्यान से देखो तो ये वाला जो फंक्शन है ये पहले माइनस टू से जीरो और फिर जीरो से वन इंटीग्रेट हो रहा है, तो बेसिकली ये फंक्शन मेरा माइनस टू से सीधा वन तक इंटीग्रेशन में जा रहा है, ठीक है। तो मैं डायरेक्टली ऐसे लिख सकता हूं कि इसका इंटीग्रेशन देखो, वन बाई रूट थ्री को तो बाहर ले लेते हैं, वन माइनस एक्स की पावर वन बाई टू का इंटीग्रेशन हो जाएगा वन माइनस एक्स की power three by two upon three by two, ऐसा कुछ सीन हो जाएगा, ठीक है। और एक्स का कोफिशिएंट जो है माइनस वन वो यहाँ करना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे जो लिमिट जा रही है मेरी माइनस टू से लेकर के सीधी वन तक जा रही है, ठीक है। और माइनस में देखो वन बाई रूट टू को तो यहाँ ले लो, वन बाई रूट टू को यहाँ ले लो, माइनस एक्स की पावर वन बाई टू का इंटीग्रेशन हो जाएगा माइनस एक्स की power three by two divide by three by two, ठीक है। और माइनस साइन है इसलिए यहाँ पे माइनस लगा दिया मैंने। अरे समझ में आ रही है भाई बात, ठीक है। यहाँ माइनस टू से जीरो लिमिट जाएगी इसकी, इसकी लिमिट जाएगी माइनस टू से लेकर के जीरो। अब तो कैलकुलेशन मेरे को करनी है, कैलकुलेशन कर लेते हैं जी, कैलकुलेशन कर लेते हैं, यहाँ पे कर लेते हैं कैलकुलेशन, ठीक है। यहाँ पे लिख लेते हैं कैलकुलेशन को।
वन जब पुट करेंगे तो जीरो हो गया, minus of minus two put करेंगे इसके अंदर तो माइनस ऑफ माइनस पॉजिटिव हो गया, ठीक है, पॉजिटिव। तो ये टू पलटी मार जाएगा तो two by three root three, ठीक है, है ना। अब यहाँ पे जब हम माइनस थ्री रखेंगे, माइनस टू रखेंगे तो माइनस टू और वन कितना होगा, थ्री, थ्री की पावर थ्री बाई टू है, तो थ्री की power three by two three root three होता है, तो थ्री की पावर थ्री बाई टू होता है आपका थ्री रूट थ्री, ठीक है, ओके। तो ये चीज मिल गई मेरे को। अब इसमें जीरो पुट करोगे तो ये जीरो हो जाएगी, है ना, माइनस का निशान तो यहाँ पे लगा ही हुआ है, माइनस का निशान यहाँ लगा हुआ है, जीरो पुट करोगे तो जीरो हो जाएगी, फिर minus of minus two put करोगे तो माइनस माइनस प्लस हो गया, ठीक है, प्लस और एक माइनस ये है तो ये माइनस ही रहेगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये हो गया आपका टू, पलटी मरवा दें, two by three root two ऐसा कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ माइनस टू पुट करेंगे तो टू की पावर थ्री बाई टू ये कितना हो गया, ये हो गया टू रूट टू। तो आप यहाँ पे देखो सीन कैसा बन रहा है, सीन बन रहा है टू आ गया यहाँ पे two minus two minus four, two minus four by three, two minus four by three कितना हो गया, टू बाई थ्री, ठीक है, टू बाई थ्री। अच्छा एक और चीज है, रिक्वायर्ड एरिया मेरा ये नहीं है, इसका डबल है, ठीक है ना भाई, मैंने तो ये वाला एरिया निकाला है, रिक्वायर्ड एरिया तो डबल है इसका, तो रिक्वायर्ड एरिया जो है वो इसका डबल है, ठीक है ना। तो रिक्वायर्ड एरिया इसका टू टाइम्स है, टू टाइम्स। तो मैं यहाँ पे टू और मल्टीप्लाई कर देता हूँ, यहाँ सब जगह टू का फैक्टर और आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ जो है हमारा ये फोर आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे भी मेरा फोर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे फोर आ गया, यहाँ पे फोर आ गया, ठीक है। तो इस पूरी कहानी को मैं टू से मल्टीप्लाई करने वाला हूँ, मेरा कहने का मतलब ये है। तो इस पूरी कहानी को मैं टू से मल्टीप्लाई करके टू बाई थ्री को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो गया, फोर बाय थ्री मेरे आंसर में लिखा जाएगा, ठीक है ना, फोर बाई थ्री आंसर आ गया। डायग्राम बनाना है, एक्सप्रेशन लिखनी है, थोड़ा पेशेंस के साथ यहां कैलकुलेशन करनी है, कुछ भी तो नहीं है, होने लायक क्वेश्चन था, होना चाहिए था, ठीक है। लिख लो इसको, नोट कर लो भाई। टू टाइम्स ये यहाँ दोनों का था, ठीक है ना, मैंने यहाँ कंबाइंडली कर दिया था आगे, यहाँ मैंने कर दिया था, ये टू टाइम्स मैंने पूरे एक्सप्रेशन का किया था, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन करें सॉल्व।
चलो नेक्स्ट बातें सीखते हैं अपन, है ना। तो I hope आपको एरिया जो है यार वो तो निकालना आ गया होगा, ठीक है। फिर से अपन क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्शन पॉइंट देखो निकाले हैं, है ना। ये सारी कैलकुलेशन हमने की है इंटरसेक्शन पॉइंट के लिए। Let's find the intersection point. Intersection point के लिए हमने ये सारी कैलकुलेशन की है, है ना। ये वाली जो कैलकुलेशन यहाँ जो हो रखी है, राइट। चलते हैं आगे। देखो जरा, देखो एक एरिया है, ध्यान से सुनना, जो बड़ा इंटरेस्टिंग है और बड़ा सिंपल है, और उस एरिया को अपन याद करते हैं एक्चुअली, है ना। Very important area to learn. क्या करते हैं याद अपन, कई सारे वैसे याद करें अपन ने, थोड़े से और याद कर लेंगे, अपना काम हो जाएगा। तो ये पैराबोला है मेरा y square equal to four a x. तो इसका फोकस कहाँ पे होगा? पैराबोला इसका फोकस ए कोमा जीरो पे होगा, पता है ना अपने को। तो ए कोमा जीरो से एक लाइन वर्टिकल अगर खींच दूं मैं, एक वर्टिकल लाइन अगर मैं खींच दूं तो वो वर्टिकल लाइन क्या होगी, x equal to ए। तो x equal to ए ने और y square equal to four a x ने जो एरिया बाउंड किया है ये वाला, एक तो मेरा इसके अंदर बहुत इंटरेस्ट है, तो अगर इसको निकालना हो तो कैसे निकालें, इसको निकालेंगे। अच्छा, इसको मैंने नाम दे दिया, इस बिंदु को ए नाम दे दिया, इस बिंदु को क्या नाम दें, ए नहीं देते इसको नाम, हाँ ए देंगे इसको नाम अपन, इसको ए नाम दे दिया, ये ओरिजिन है ही, और इसको बी नाम दे देते हैं। तो ये जो रीजन है ना ए ओ बी, ये जो ए ओ बी रीजन बन रहा है, मैं इस ए ओ बी रीजन का एरिया लिखना चाहता हूं। तो मैं लिखना चाहता हूं area of, area of region A O B. तो रीजन ए ओ बी का एरिया बताओ कितना होगा, टू टाइम्स, भाई ये, ये ऊपर वाले एरिया का डबल है बेसिकली, ये जो एक्स एक्सिस के ऊपर जो एरिया है इस एरिया का डबल करते ही आ जाएगा। तो डबल है आपका जीरो से लेकर के ए, जीरो से लेकर के ए, वाई स्क्वायर मेरा फोर ए एक्स है, तो y की जो वैल्यू है वो हो गई two root a root x, ठीक है।
और एक हो गई आपकी y की value minus two root a root x. तो ये तो मैं कई बार बता चुका हूं कि ऊपर वाली ब्रांच जो है ये पैराबोला की, इसकी equation two root a root x है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख दिया two root a root x d x, ठीक। तो जब अपन इसको करें इंटीग्रेट के तो टू और टू हो गया आपका फोर रूट ए, एक्स की power three by two upon three by two और जीरो से ए लिमिट लगाएंगे तो ये एरिया आ गया अपना ए की पावर थ्री बाई टू और ए की पावर वन बाई टू हो गया ए स्क्वायर। तो यहां से आ रहा है eight a square by three. एक तो ये एरिया अपने को याद रखना है, ठीक है। दूसरा एक और यहां पे बात अपन याद रखेंगे जिसका इस्तेमाल कई बार क्वेश्चंस में हो जाता है और अब की बार जेईई मेंस के सवालों में भी इस्तेमाल हुआ था, ठीक है। प्रीवियस ईयर के कुछ सवालों में इसका इस्तेमाल काफी अच्छे से हो जाता है। देखो ये जो एरिया है ना, ये area eight a square by three आ गया। अब मैंने क्या किया, मैं एक रेक्टेंगल बना रहा हूं, आप उस रेक्टेंगल को देखना। मैंने ए से यहां परपेंडिकुलर डाला, बी से यहां परपेंडिकुलर डाला और एक रेक्टेंगल मैंने बना दी। इस रेक्टेंगल को गौर से देखिए आप, इस रेक्टेंगल का जो एरिया है कितना होगा, इस रेक्टेंगल का एरिया, ये ए बी, इस बिंदु को मैं सी का नाम दे देता हूं, इस बिंदु को मैं डी का नाम दे देता हूं। तो area of rectangle, area of rectangle, area of rectangle A B C D देखोगे तो ये वाली लेंथ कितनी है, टू ए, ना sorry not two a, four a, this length is four a and this length is a, तो ये हो गई आपकी फोर ए स्क्वायर, है ना। ये लेटस रेक्टम है पैराबोला का, लेटस रेक्टम की जो लेंथ है ये फोर ए होती है। लेटस रेक्टम की लेंथ वो होती है जो ये नंबर यहां पे लिखा हो, ठीक है। तो फोर ए, फोर ए को ए से मल्टीप्लाई कर दिया फोर ए स्क्वायर, ठीक है। तो यहां पे नोटिस करने वाली बात क्या है कि जो area of region, area of region A O B जो है ना, area of region A O B जो है, this is, this is आपका two by three times of area of rectangle Two by three times of area of rectangle A B C D. आप सोच रहे होंगे इसमें क्या खास बात है, क्यों लिख रहे हैं इस ऑब्जर्वेशन को अपन, क्योंकि कई क्वेश्चन में ये स्टेटमेंट का इस्तेमाल करके क्वेश्चन सोल्व करते हो तो बड़े फास्ट निकल के आते हैं वो, ठीक है। आप ये नोट कर सकते हो कि ये जो रीजन ए ओ बी है ये बेसिकली इस रेक्टेंगल का टू बाई थ्री करने से मिल गया। टू बाई थ्री करोगे तो एट बाई थ्री ए स्क्वायर आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे दो फॉर्मूला बड़े इंपॉर्टेंट हैं, एक तो ये और दूसरा ये, ठीक है। तो ये बात अपनी जो है ना नोट करने वाली है, है ना, नोट करने वाले, नोट कर लीजिए इसको, है ना। रिमेंबर, क्या याद रखना है अपने को, अपने को याद रखना है कि एक तो area enclosed by, area enclosed by the parabola, the parabola y square equal to 4ax and the line x equal to a is 8a square by 3। एक बात तो अपन ये याद कर लेंगे, ठीक है ना। तो एक बात तो अपन ने ये वाली कब्जे में कर ली और दूसरे वाली बात ये कब्जे में कर लेते हैं अपन, दूसरी बात ये याद कर लेते हैं, ठीक है। दोनों ही स्टेटमेंट को बाय हार्ट याद कर लीजिए, very important, very important. Clear है जी, ठीक है। ये डायग्राम जो है, ये डायग्राम एकदम आपको क्लियर होना चाहिए, राइट। और वही चीजें याद करने के लिए बोली जाती हैं जो सवालों में डायरेक्ट आपको इंपैक्ट महसूस करवाएं, ठीक है। डन। इसी तरीके का एक और एरिया देखते हैं अपन। देखो एक पैराबोला है अपने पास, वही वाला मस्त वाला y square equal to four a x, y square equal to four a x, ठीक है। ये बना दिया अपन ने y square equal to four a x. एक पैराबोला दूसरे पैराबोला के साथ कितना एरिया ट्रेस करता है, ये भी बड़े इंपॉर्टेंट सवाल होते हैं। और पैराबोला लाइन के साथ कितना एरिया ट्रेस करता है, ये सवाल भी कई बार पूछे जाते हैं। अगर ओरिजिन से पास होने वाली एक लाइन ले लेता हूं मैं y equal to m x, तो m की वैल्यू आप जीरो लोगे ना, जीरो, तब देखो बाउंडेड एरिया नहीं आएगा।
और m की वैल्यू ऐसी हो जाए कि नोट डिफाइंड हो जाती है, ऐसे वर्टिकल लाइन आ जाए एक, तब नहीं आएगा एरिया बाउंडेड। अदरवाइज हर m के लिए आप एक बाउंडेड एरिया देखने को यहाँ पे मिलेगा आपको। अरे समझ में आ रही बात आपको? मेरा इंटरेस्ट इस एरिया के अंदर है, जनरल वैल्यू निकालना चाहता हूं मैं, y equal to m x और y square equal to four a x जो कर्व्स हैं, ये ये वाला जो एरिया ट्रेस करते हैं, ये वाला जो एरिया इंक्लोज करते हैं, इस एरिया की वैल्यू अपने को चाहिए। तो कैसे निकालेंगे? पहले तो इनका इंटरसेक्शन पॉइंट निकालेंगे अपन। ये वाला इंटरसेक्शन पॉइंट तो अपने को मालूम है x equal to zero है, मेरा इंटरेस्ट इसके अंदर है एक्चुअली, तो इंटरसेक्शन पॉइंट निकालते हैं। तो y square equal to four a x है मेरे पास और y equal to m x है, तो y की जगह पे यहाँ पे अगर mx put करूंगा मैं तो m square x square equal to four a x ऐसा कुछ आ जाएगा। इसको मैं लेफ्ट में लेके जाऊंगा तो x common आ गया, m square x minus four a equal to zero हो गया। तो यहाँ से दो इंटरसेक्शन पॉइंट आ रहे हैं, है भी दो, एक x इक्वल टू जीरो आ गया, एक x equal to four a upon m square आ गया, ठीक है। तो ये वाला जो इंटरसेक्शन पॉइंट है ये मेरा x इक्वल टू जीरो था और ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट है इसका जो x है आपका वो four a upon m square आएगा, करेक्ट है। तो जो एरिया एनक्लोज्ड है, एरिया एनक्लोज्ड है कितना हो गया वो, यहां लिख देता हूं एरिया एनक्लोज्ड, एरिया एनक्लोज्ड है कितना हो गया वो, कैसे लिखेंगे एक्सप्रेशन उसकी, जीरो से लेकर के four a upon m square है ना, जीरो से लेकर के four a upon m square, ऊपर वाला, ऊपर वाला ब्रांच टू, ये हो गया आपका two under root a x, two under root a x minus m x, ये हो गया है ना, two under root a x minus m x. और इसको जब आप इंटीग्रेट करते हो तो ये हो जाएगा आपका two root a, root x का इंटीग्रेशन x की power three by two upon three by two minus m x square by two, है ना। और यहाँ पे जीरो से लेकर के four a by m square अपन ने फिट कर दिया, ठीक है। जब आप इसमें x की value four a by m square fit करोगे तो इसका जो फाइनल आंसर आ जाएगा सोल्व होकर के वो आ जाएगा eight a square by three m cube, ये आंसर आ जाता है eight a square by three m cube. तो यहाँ पे ये वाला जो रिजल्ट है ये अपने को याद रखना है कि जी area enclosed by, area enclosed by the parabola, है ना, याद रह जाए अच्छी बात है, नहीं निकालना तो आता ही है। By the parabola y square equal to four a x and the line y equal to m x is given by is given by eight a square upon three m cube. यहाँ पे एक चीज ध्यान देनी है, m की वैल्यू देखो नेगेटिव भी हो सकती है ना भाई, ऐसी लाइन भी तो हो सकती है, तो इसका मॉडुलस लेना यहाँ पे जरूरी है अपने को, ठीक है। तो यहाँ पे m की वैल्यू जो है मैग्नीट्यूड लगा दूंगा तो ये एरिया पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है, है ना। M की कोई भी वैल्यू यहाँ फिट कर सकते हो आप, मोड ले लिया अब मैंने, ठीक है। तो ये वैल्यू याद रख लेना आप, eight a square upon three m cube, ठीक है। तो ये चीज भी आप जो है यार नोट कर लो, है ना। रिमेंबर this result, ये वाला जो रिजल्ट है इस रिजल्ट को एकदम याद रखें आप, ठीक है, याद रखें ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन के लिए, है ना। मान लो बोर्ड के पेपर में सवाल आ जाता है तो तब इसको डायरेक्टली इस्तेमाल करोगे तो आपको अंडा मिल जाएगा, ध्यान रखना इस चीज का। Remember for objective paper, remember for objective paper, ठीक। जेई में, एनडीए में, बिटसैट में एकदम सीधा इस्तेमाल में ले लो, बड़े सारे प्रॉब्लम आपके सीधे सीधे सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है जी। प्रॉब्लम सॉल्व करें एक, चलो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन है find the area, find the area enclosed by the curves, by the curves y equal to 2x minus x square and y plus 3 equal to 0. Find the area enclosed by the curves y equal to 2x minus x square and y plus 3 equal to 0. Diagram बना लेते हैं। Y equal to y equal to 2x minus x square को देखोगे तो x में क्वाड्रेटिक है, है ना, x में क्वाड्रेटिक है और इसके जो रूट हैं वो 0 और 2 हैं। तो देखो 0 और 2 रूट हो गए, ठीक है। तो पैराबोला है, x square का कोफिशिएंट नेगेटिव है, नेगेटिव है तो डाउनवर्ड पैराबोला होगा, तो ऐसे करके डाउनवर्ड पैराबोला बनेगा, ठीक है, डाउनवर्ड पैराबोला बनेगा। Y equal to minus three, ये कैसी लाइन है? ये कुछ ऐसी लाइन होगी, ऐसी कुछ y equal to minus three, ठीक है। वापस बना देता हूं, ये, ये हो गई y equal to minus three, ठीक है। मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूं कि क्या ये लाइन इस पैराबोला के फोकस से पास कर रही है? फोकस का क्या सीन होता है कि देखो y square equal to four x देखते हैं अपन, y square equal to four a x देखते हैं अपन। तो देखो ये लेंथ जो है ना, ये वाली लेंथ कितनी होती है, ए होती है। अगर इस लेंथ का फोर टाइम्स ये मिल जाए तो समझ लो आप फोकस से पास कर रही है, है ना, नहीं तो नहीं कर रही है। तो मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूं कि देखो बीच में पॉइंट वन है, ठीक है ना, तो यहां पॉइंट वन है। मैं अगर इस लेंथ को निकालना चाहूं, देखो ऊपर वाला पॉइंट कितना है, एक्स की वैल्यू वन पुट करो आप, वन पुट करो तो ये वन कॉमा वन पॉइंट है, वन कॉमा वन पॉइंट, तो ये लेंथ है वन, और ये वाली जो लेंथ है बच गई लेंथ कितनी है थ्री, थ्री और वन कितनी है फोर। अच्छा ये एक्स की वैल्यू क्या है, वन है आपकी यहाँ पे, तो ये लेंथ फोर है। अगर फोर टाइम्स मतलब सिक्सटीन अगर ये मिल गई मेरे को, अगर ये मेरे को सिक्सटीन मिल गई तो मैं बोल दूंगा फोकस से पास कर रही है, ठीक है। तो सिक्सटीन मेरे को ये मिल गई तो मैं बोलूंगा क्या, तो अब देखूंगा मैं इसके कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, पता चल जाएगी लेंथ, तो चेक कर लेते हैं, है ना। तो मैं क्या करूंगा, मैं two x minus x square को और y equal to minus three को सॉल्व करूंगा, तो x square minus two x है ना, minus three equal to zero, तो यहां से आ गया मेरा x minus three x plus one equal to zero, x की वैल्यू माइनस वन और थ्री मिली मेरे को, तो x की वैल्यू एक माइनस वन मिली, एक थ्री मिली, तो ये लेंथ कितनी मिली मेरे को, फोर मिली है टोटल। तो फोकस से तो ये पास नहीं कर रही, फोकस से तो पास नहीं कर रही है, चलो कोई बात नहीं, फोकस से पास नहीं कर रही तो, तो अगर फोकस से पास कर रही होती तो फिर थोड़ा और सिमेट्रिकल डायग्राम बन जाता, खैर कोई बात नहीं, फोकस से नहीं पास कर रही तो बट एरिया निकाल दो डायरेक्ट, कित-, कैसे निकालोगे इसका एरिया आप, देखो इसका एरिया निकाल दो, ऊपर वाले का माइनस नीचे वाले का, ये ये मेरे को x equal to minus one मिल गई है, अभी सोल्व किया था मैंने, ये तो वैसे भी निकालना था मेरे को पॉइंट, और ये मेरे को कितना मिल गया, x equal to three मिल गया, ठीक है, x equal to minus one मिल गया है, x equal to three मिल गया है, तो एरिया हो गया मेरा, एरिया जो है, एरिया हो गया मेरा माइनस वन से थ्री, माइनस वन से थ्री, इस एरिया की बात कर रहे हैं ना अपन, ऊपर वाला ग्राफ, ऊपर वाला ग्राफ है आपका two x minus x square minus नीचे वाला graph that is minus three है ना, डी एक्स। क्या आंसर आएगा इसका, सोल्व करेंगे तो कितना आंसर आ रहा है, सोल्व किया आपने? चलो सोल्व करते हैं, मैं करता हूं सोल्व, रुको जरा, इसकी मैं कैलकुलेशन अगर करूंगा तो मेरे को जो लग रहा है इसका आंसर आएगा आपका थर्टी टू बाई थ्री नहीं आ रहा क्या? थर्टी टू बाई थ्री आ रहा है, तो इसका जो आंसर है वो आ रहा है थर्टी टू बाई थ्री अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो, ठीक है। आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बता रहा हूं मैं कि ये जो आंसर है ये यहाँ जो रेक्टेंगल बन रही है उस एरिया का टू बाई थ्री आ रहा है। मैंने मन ही मन में कैलकुलेट कर ली थी ये बात, ठीक है, और आप लोगों ने इंटीग्रेट किया होगा, ठीक है, तो ये इंटीग्रेशन का आंसर थर्टी टू बाई थ्री आएगा। आप इसको सोल्व करके देखेंगे तो थर्टी टू बाई थ्री आएगा। एक और चीज नोटिस कर लो, देखो ये, ये कितनी है फोर, और ये लेंथ कितनी है फोर, फोर इंटू फोर सिक्सटीन, तो रेक्टेंगल का एरिया सिक्सटीन हो गया, सिक्सटीन को टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई करो थर्टी टू बाई थ्री आ रहा है। मतलब अब की बार भी जो एरिया है वो कितना आया, two by three times of area of this rectangle. तो रिक्वायर्ड एरिया जो है, जो आपका रिक्वायर्ड एरिया जो आया है वो आया है two by three times of area of rectangle, area of rectangle. तो this is two by three times area of rectangle जो है आपका थर्टी टू बाई थ्री होगा। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पे बड़े मतलब आप देखो एक ऐसी लाइन बन रही है, एक ऐसी लाइन बन रही है, ये जो रेक्टेंगल बनती है ना, इस रेक्टेंगल का जो एरिया है उसका टू बाई थ्री टाइम्स करोगे तो इस रीजन का एरिया आ जाता है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी है, समझ आ रही है मैं क्या कह रहा हूं? ठीक है, सोचना इसके ऊपर आप लोग और अच्छे से जाके, करेक्ट। इस लेक्चर में इतना ही, ठीक है।